हाथ दर्शा को स्वागत एक बड़ फिर मेरे यूट्यूब चैनल की कमाल फ्रेस वीडियो में और दोस्तों यहाँ पर मैं आपको बताने बाला हूँ कि केसे हम अपने मोवाइल की सहाईता से बैसे तो आपने वीडियो का थमनेल देख लिया है और वीडियो का थमनेल देखकर आप समझ गए होंगे कि इस वीडियो में मैं आपको क्या बताऊँगा लेकिन फिर भी मैं आपको बताना चाहता हूँ कि इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे हम अपने मोबाइल की मदद से और दूरी को नाप सकते हैं दूरी से मेरा मतलब है कि जिसे आपका घर है आपके घर के पास से कोई सा रास्ता निकल कर जाता है तो उस रास्ते पर आप देख सकते हैं कि ये रास्ता एक किलोमेटर बाद कहां जाकर पहुंचेगा या फिर अगर आप उस पर चलकर जाते हैं तो आप उसमें जो मैं आपको बताने बाला हूँ उससे आप देख सकते हैं कि एक किलोमेटर कहां पर हुआ है या फिर एक किलोमे एक एप्लिकेशन है जिसके बारे में मैंने पहले भी वीडियो बनाई थी उससे जमीन ना पी जा सकती है तो दोस्तों उसी एप्लिकेशन से मैं आपको दूरी भी नापकर बताने वाला हूँ दूरी में आपको किलोमिटर में नापकर बताने वाला हूँ उसमें फीट में भी दिवरी ना पी जा सकती है, किलो मिटर में भी ना पी जा सकती है और भी हैं एक दो options तो उनको अभी हम देखेंगे वीडियो में आगे तो दोस्तो वीडियो आगे बढ़ाने से पहले मैं आपको पहले ही बोल देता हूँ अगर आपने भी तक मेरे चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया speaking कर लो और अकर बेल कर दबाया है तो प्रोप भूआने के बादने के बा दो olur माई पर वीडियो की नोटिफिकेस्ट आपके पास जल्द से जल्द पहुंचेगी तो दोस्तों सबसे पहले आपको जाना है अपने मोवाइल के प्लेइस्टोर में और प्लेइस्टोर में जाने के बाद यहां पर ऊपर से सर्च करना है जीपीएस फिल्ड एरिया बस इतना लिखकर सर बहुत सारे अप्लिकेस्ट आ रहे लेकिं यहां पर यह जो तीसरे नंबर पर जो एप्लिकेस्ट है इसी को क्लिक करना है दूसरा कोई साभी क्लिक नहीं करना है तो मैंने इसको क्लिक किया है अब यहां पर से मैंने इसको अभी अभी डाउनलोड किया है उसकी मैं रिकोडि खुलने वाला है इसा ही खुलेगा है application जो भी permissions मांगता है वो आपको इसमें देना है यह देखिए एलो field area measure free to access this device location मांग रहा है तो इसको एलो कर देजिए अब हमारी जो location है एड्जेक्ट location पर बहुच चुका है इसके बाद में आपको थोड़ इस सेटिंग बता देता हूं वो सेटिंग भी कर लेना है आपको यहाँ पर उपर जो three lines दिए हुई है उसको क्लिक करना है यहाँ पर जो setting के option पर क्लिक करना है इसके बाद में यह जो measurement system आपको दिख रहा है नीचे एक और option दिया हुआ है keep screen always on यहाँ पर यह क्लिक नहीं था लेकिन अभी मैंने क्लिक किया है कुछ दिर पहले ही अगर आपको इसको चालू करना है तो इसको चालू करना इससे यह होगा कि आप जब भी यह जो measurement करते रहेंगे मतलब जमीन नापने का काम करेंगे य यह नहीं बताता है तो GPS measurement को क्लिक कर लेंगे अगर यहां पर से और start measuring लिखा हुआ है start measuring को मैं क्लिक कर लूँगा और बढ़ना चालू करूँगा तो दोस्तों मैं start measuring क्लिक कर दिया है और अब मैं चल रहा हूं तो दोस्तों अब देखिए चल कर हम चाते हैं और जाकर मुझ मतलब जो measurement हो रहा है वो सही होता है या नहीं यह आप देख सकते हैं यह जो भी location के पीछे जो लाल वाली जो लाइन चल रही है ना यही इसी जगह पर मैं चल रहा हूँ अब इसी वक्त देखिए 90 feet के लगभग हो गया है उपर लिखा हुआ आ रहा है अब दोस्तों यहां पर मैं आ चुका हूँ अब यहां से और मुझे बापस जाना है तो मैं बापस return हो रहा हूँ तो ठीक है मैं बापस जा रहा हूँ चल कर अब और मेरे को जहां तक लगता है बिल्कुल सही फिट भी फिट में हो सकता है एक या दो फिट का अंतर होगा मतलब की reality में और mobile में बाकी ज्यादा अंतर नहीं होता है दोस्तों मतलब अगर आप भी बिना पटवारी के अपनी जमीन आपना चाहते हो तो बहुत ही तरीका है इस से नापने का कुछ भी दिक्कत आपको नहीं आने वाली है तो यह देखिए दोस्तो में जाकर आया हूं तो इसका मतलब है कि 115 फीट के लगभग में गया हूं और 115 फीट के लगभग ही में बापरस आया हूं तो ऐसे आप भी जमीन नाप सकते हैं इसके बाद में अगर इसको सेब करना है तो नीचे यह एड़ मिजर्म एड़ पॉइंट के साइड में ड़न ल जया है में मेरा नाम देता हूं और उप्र सेब बटन दबा देते हैं तो यह से हो चुका है अब आप इसको कभी भी हिच्टे में जाकर देख सकते हों तो दोस्तों डाउनलूर करने है क्यों यहां पर यह एड़ आया था तो दोस्तों आयोप आपको वीडियो पसंद आई ह होगी अगर वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देने चैनल को देने सब्सक्राइब तो दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए जाए ही बंदे मात्रम